व्हाट्सअप गाइस, तो हम दोबारा से खेलने वाले हैं Minecraft. एंड गाइस आपको याद ही होगा कि लास्ट टाइम वाली वीडियो में हम लोगों ने अपने प्यारे से घर में फर्नीचर सेट किया था। एंड गाइस आज के वाली वीडियो में हम लोग बनाने वाले हैं एक underground base. I mean guys एक बहुत ही खतरनाक base बनाने वाले हैं। बिकॉज गाइस मतलब मेरा प्लान तो कुछ ऐसा था कि नेक्स्ट वीडियो में इसके ऊपर एक कर रहा था फ्लोर बनाऊँ, मतलब बहुत ही तगड़ा फ्लोर, बट मेरा फिर मूड चेंज हो गया एंड मैंने सोचा कि एक अंडरग्राउंड base बनाते हैं। ओके गाइस, तो अंडरग्राउंड base बनाने के लिए मेरे पास ये जगह है। मेरा प्लान कुछ ऐसा है कि इधर ही कुछ ऐसी जगह हो जहाँ से आप लोग उसमें जाएं एंड इधर ही अपनी फार्मिंग हो जाए। तो पहले एक काम करते हैं, अंडरग्राउंड base बनाएंगे आप लोग अपने घर के अंदर से ही, बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है गाइस। तो इसके नीचे करते हैं डिग डाउन एंड फटाफट से बनाना चालू करते हैं base. तो अभी एक वीडियो में तो काम गाइस पूरा कंप्लीट नहीं होगा, इसलिए दो वीडियो लग जा सकते हैं। तो चलते पहले घर से बाहर एंड जस्ट इधर। ओके गाइस, तो हम लोग इधर बनाने वाले हैं एक अंडरग्राउंड base. ओके, थोड़ा और नीचे चलते हैं, बहुत ज़्यादा नीचे हो जाएंगे गाइस। तो अभी हम लोग यहाँ पर लगाते हैं, सॉरी गाइस अभी तो फ़िलहाल ऊपर चलते हैं। और एक काम करते हैं हम लोग, मेरे पास एक बहुत ही तगड़ा आइडिया है। पहले हम लोग उसकी सेफ्टी का कर लेते। तो गाइस मैं पहले उसको करने के बाद फिर आप चलता हूँ। तो गाइस मैंने यहाँ पर एक सीक्रेट एंट्रेंस बनाई, मैंने पूरे घर के चारों साइड में ऐसे साइड साइड में ट्रैप डोर लगा दी। ये गाइस एकदम कॉमन सी बात है, बट एक ट्रैप डोर के नीचे अपना अंडरग्राउंड base होगा। एग्जाम्पल ये, जैसे मैं इस पर लात रखूँगा, ये ओपन हुआ, चले आए नीचे। आप लोग उधर लेटर लगा देंगे एंड सीक्रेट मतलब इसकी एंट्रेंस तो सीक्रेट लगेंगे। तो पहले फटाफट करते हैं आसपास थोड़ा बहुत डिग एंड बनाते थोड़ा इसे और बड़ा सा। तो गाइस मेरे पास इसके लिए एक आइडिया भी है। अपने को पहले तो चाहिए एक बार एक बार थ्री बाई थ्री का। और गाइस आपने कभी ये ट्राई किया है तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। फटाफट से करते हैं ये। और जिसने अभी तक यहाँ तक वीडियो देख ली वो लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूले। तो फटाफट से गाइस मैंने थ्री बाई थ्री का डिग तो कर लिया है, अब करते हैं यहाँ पर कुछ बहुत ही खतरनाक। गाइस आप सोच रहे हो कि मैं टी एन टी ब्लास्ट करने वाला हूँ, आप सही हो, हम टी एन टी ब्लास्ट करने वाले हैं। तो फटाफट से पहले तो निकाल लेते कॉबल स्टोन एंड फिर निकालते T N T. T N T निकाल लिया गाइस, टी एन टी फिर कॉबल स्टोन। सॉरी गाइस एक सेकंड, इसको इग्नाइट भी तो करना पड़ेगा। हाँ वो ये किया फ्लिंट एंड स्टील से और पीछे हट जाओ।
गाइस ये देखिए एकदम थ्री बाय थ्री का एरिया हुआ सिलेक्ट। फिर करते हैं एक और बार ये जलाओ, कट बंद। थोड़ी बहुत इधर रोशनी भी कर लें एंड चलते चलते हैं ऐसे ही। और कहीं ज़्यादा बड़ा नहीं बनाने वाले हम लोग। ये रहेगी एंट्रेंस, तो इधर साइड भी करना है हमें यही सेम काम। टी एन टी लगाओ, टी एन टी इग्नाइट करो, फट। गाइस ये तो अब होता ही रहेगा। एंड ज़्यादा बड़ा तो रूम हम लोग वैसे भी कर नहीं रहे अभी, तो फ़िलहाल नॉर्मल रहेगा। ओके एक और ब्लास्ट एंड और करते हैं आगे, लगाओ T N T, flint and steel and blast. Okay guys अभी तो फिर भी बहुत तगड़े हो गए, मतलब इतना बड़ा भी रूम बहुत बड़ा होता है। अभी तो गाइस आप लोग उसको और भी एक्सपेंड करेंगे, तो मैं इसे पूरा डिग करने के बाद फिर आपसे मिलता हूँ। तो गाइस फाइनली मैंने डिग कर लिया है एंड अब मैं लगाने वाला हूँ यहाँ पे स्टोन ब्रिक्स। गाइस पूरे में लगाने वाले हैं हम लोग स्टोन ब्रिक्स। तो फटाफट से करते हैं एरिया सेलेक्ट एंड चालू करते हैं डिग करना। गाइस इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है क्योंकि एक ही ब्लॉक करना है ना, इसलिए इसमें टी एन टी का भी यूज़ नहीं कर सकते ना। तो अब फटाफट से लास्ट वाली लेयर करते हैं ऊपर वाली, पर मैंने इसकी हाइट बहुत छोटी रखी है इसलिए बहुत ही अच्छी बात है गाइस। एंड वाओ, मतलब बहुत जल्दी हो गया। एंड चलो फटाफट से करना चालू करते हैं गाइस, एकदम फुल स्पीड में। वाह, मतलब बहुत जल्दी हो रहा है ये तो। मैंने इस बार बहुत छोटा सीक्रेट base है। फटाफट से करते हैं इसे कवर पूरा स्टोन ब्रिक्स से। एंड ये भी आई थिंक होने वाला है। ये लो, ये भी हो गया गाइस। एक, एक साइड की वॉल हो गई कंप्लीट। अब दूसरी साइड की स्टार्ट करते हैं। एंड ये वाली है दूसरी साइड, तो इधर का भी सिलेक्ट करके चालू करते हैं डिग करना। एंड ये गए हवा में। ओके फटाफट से इसको चालू करते हैं डिग स्टार्ट। एंड कितना और बाकी आ रही है गाइस, मैं थोड़ा ज़्यादा निकल गया आगे, मुझे इतना आगे जाना नहीं था। अब फटाफट से इधर के लिए जूम। एंड अब ये ब्रिक प्लेस अब आगे के लिए दो साइड की बॉल आई थी कंप्लीट होने वाली है। लीजिए ये आखिरी ब्लॉक के साथ दो साइड की बॉल कंप्लीटेड। एंड कैसे दो साइड की ब्लॉक सब बॉल्स कंप्लीट करने के बाद फिर आपसे मिलता हूँ मैं। तो गाइस फाइनली मैंने सारी जगह पे लगा दी है स्टोन ब्रिक। अब लगाने वाला हूँ इसमें ओक वुड। गाइस मेरा प्लान ही कुछ ऐसा था ये वाली वुड लगाने का, तो फटाफट से इसका करते हैं सिलेक्ट एंड लगाना चालू करते हैं। ओके गाइस तो बहुत जगह पे लगानी है मेरे को ये वाली वुड। एंड पूरी थीम ही हम लोग इसकी चेंज करने वाले हैं, मतलब लगना नहीं चाहिए कि ये कोई अंडरग्राउंड बेस हैगा। रखेंगे तो गाइस हम लोग कुछ ऐसे ही से। एंड जंप जंप फट। तो इधर भी थोड़ी बहुत लगानी है अभी। ओके ओके इधर भी। एंड ये आ गए।
हम लोग फिनिश मतलब एक दो साइड्स गाइस फिनिश हो चुकी हैं अभी देर के लिए। और जिसने अभी तक यहाँ तक वीडियो देख ली वो लाइक कर दे एंड चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो फटाफट से यहाँ पर भी करते हैं इसे। ओके एंड गाइस बीच में मैं लगाने वाला हूँ बीच में पूरी ओक वुड, तो ओक वुड लगाना करते हैं चालू। ओके नहीं इतना ज़्यादा एरिया नहीं। ओके गाइस ये वाला प्लान भी बहुत अच्छा है, ये तो एकदम से बन गया, मेरा कुछ इसका आइडिया भी नहीं था। तो फटाफट से ये वाला प्लान भी करते हैं सक्सेसफुल। एंड उसके लिए हमें थोड़ी सी वुड अलग तरीके की चाहिए। कौन सी वुड लें अब हम लोग? अब लेने वाले हैं हम लोग आई थिंक कौन सी वुड लें गाइस? वुड ही नहीं दिख रही मुझे तो अभी समझ ही नहीं आया कौन सी वुड लेनी। सिर्फ वुड है कहाँ? मैंने लास्ट टाइम गाइस कहीं पर देखी थी वो वुड, कहाँ थी यार बताओ? मेरी आंखों के जस्ट ऊपर थी वो वुड, वो मुझे वो दिख नहीं रही। इधर लगाना चालू करते हैं काम। एंड ये पू-, पूरे में गाइस हम लोग करने वाले हैं। एंड फटाक से इसको गाइस मैं कंप्लीट करना है फिर आप। तो गाइस मैंने कर दिया पूरा कंप्लीटेड। एंड गाइस अपनी सीढ़ियाँ कहाँ? How is it possible guys, कोई पहचान ही नहीं पाया कहाँ है सीढ़ियाँ। गाइस जब मैंने यहाँ से एकदम ध्यान से देखा तब भी मेरे को समझ नहीं आया कहाँ है सीढ़ियाँ, एंड मैं कंफ्यूजन में था। तो गाइस अपना प्लान आपको सिंपल ही है, मतलब इसकी छत तो हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में करेंगे। इसको भी थोड़ा बहुत डेकोरेट कर देते हैं, मतलब थोड़ा बहुत सजाएंगे। एंड फटाक से पहले निकालते हैं हम लोग अपने साथ में। यहाँ पर एक तो बहुत खतरनाक खतरनाक चीज़ें रहने वाली हैं। कहाँ है भाई मेरे, कहाँ लग गया गाइस? पहले तो यहाँ पर ये बहुत सारे वेपन्स रहने वाले हैं जो कि रहेंगे पूरे इंचेंटेड। एंड यहाँ पर गाइस आप लोग अपने इंचेंटेड टेबल भी लगाने वाले हैं, तो फटाक से वो भी निकाल ही लेते हैं। और थोड़ा बहुत ही डेकोरेट करेंगे हम लोग इसे इस, इस वाली वीडियो में। एंड इंचेंटिंग टेबल ये रही। ओके इसको लगाएंगे आप लोग इधर। एंड बुक शेल्फ इधर एक, एक और इधर, एक और इधर, इधर, इधर। एंड ये कहाँ तक लगानी गाइस? ओके मेरा हो चुका है। मतलब ये गाइस एकदम ऐसा रूम रहने वाला है, यहाँ पर बहुत कम लोग ही हैं। ओके हटो भाई तुम तो पूरे ही हट जाओ। गाइस मेरा प्लान यहाँ पर लगाने का था ग्लो स्टोन, बट अब नहीं लगा रहा मैं। एंड ये बुक शेल्फ लग चुके हैं। यहाँ पर गाइस लाइट की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहने वाली, तो मुझे टॉर्च ही लगानी चाहिए बिकॉज गाइस थोड़ी ओल्ड थीम भी अच्छी लगती है। टॉर्चेस कहाँ हैं? ये रहे टॉर्चेस। एंड इसको भी मैं एकदम तमीज़ में लगाने वाला हूँ। तो अभी निकालते हैं, अभी तो हम लोग निकालने वाले हैं डायमंड के सॉर्ड, जिस पे हम लोग बहुत सारे इंचेंटमेंट टेबल इंचेंट करने वाले हैं। लगा दो तुमसे जो जो लग रही है इस पर। गाइस एक हो चुकी है। एंड एक और करते हैं ऐसी डायमंड की, निकालो फटाक से। ओके गाइस पता नहीं कितनी कितनी है। सबसे मतलब थर्ड वाली लगाई मैंने। एंड बैक ओके अब फटाफट से इन दोनों को लगाने वाला हूँ मैं इधर एंड दो इधर। गाइस कितनी तगड़ी लग रही है। ओके एंड ये भी गाइस कितनी तगड़ी लग रही है sword. Okay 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 wow यार। गाइस लुक्स कुछ ऐसे ही रहने वाले हैं। तो गाइस आपको ये पूरा रूम लाइक आपको ये base कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। और इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसे और भी ज़्यादा डेकोरेट करने वाले हैं। तो गाइस आज के साल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।